मेरे दोस्तों देखो, बेबीज़ को जो एलर्जी होता है उसका एक रीज़न Cow Milk हो सकता है। ये एलर्जी शीप या गोट मिल्क से भी हो सकता है। कभी-कभी Cow Milk के प्रोटीन से बेबीज़ को क्विकली रिएक्शन होता है, इसलिए बेबीज़ को डेढ़ साल के बाद ही Cow Milk देना चाहिए। एंड मोस्ट कॉमन साइन है पॉटी में ब्लड आना। In that case you must visit your doctor.